राश्ट्रोन नती के पत्पर नित्य प्रेरणा एक दिन एक प्रुष्ठ एक विचार श्री गुरुजी समगर बारा खंडों का संक्षिप्त रूप भारतिय विचार साधना पुने द्वारा प्रकाशित किया गया है मैं डोकर श्रीमति स्वाती सधानन गोड बोले इन विचारों के एक प्रुष्ठ को प्रति दिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुचाने का प्रयास कर रही हूं यह प्रकाशित विचार हमें प्रति दिन प्रेरणा देते रहेंगे आज दिनांक 18 दिसंबर का विचार नित्या नित्य विवेख ही सुख का आधार समपूर्ण जड चेतन स्रुष्टी में जड की अपेक्षा चेतन को अधिक स्रेष्ठ माना गया है चेतन स्रुष्टी में भी वनस्पती स्रुष्टी से प्राणी स्रुष्टी अधिक मात्रा में स्वभावतहा परिस्थितियों से सफलता पूर्वक संगर्ष कर सकने के कारण स्रेष्ठ है सारे प्राणियों की तुलना में जीवन संगर्ष में अधिकतम मात्रा में सफल होकर प्रकृती पर विजय प्राप्त करने में अत्यधिक सफल दिखाई देने से मनुष्य प्राणी सबसे स्रेष्ट माना गया है परन्तु सभी मनुष्य समान नहीं होते किसी में कम किसी में अधिक शक्ती एवं बुद्धी दिखाई देती है इस विशमता का कारण ढूनने वाले अनुसंधान कर ही रहे है परन्तु यहां उस विशय की चर्चा नहीं करनी है शक्ती बुद्धी युक्त मनुष्य अधिक बुद्धिमान वस्रेष्ठ माना जाता है यह सार इस में से ग्रहन कर हम अपने विशय की चर्चा करेंगे मनुष्य प्राणी बुद्धिमान होने के कारण अन्य प्राणियों के समान ही निसर्ग के आगातों से केवल क्रिया प्रतिक्रिया कर अपने को सुरक्षित रखने का उपक्रम ही नहीं करता अपितु बुद्धी का उपयोग कर निसर्ग की सारी वस्तुओं तथा शक्तियों को अपने सुख के लिए काम में लाने के प्रयत्न में लगा रहता है उसमें से अधिकाधिक सुख प्राप्त होने के लिए वह निरंतर प्रयत्न शील रहता है केवल खाना पीना तथा प्रजनन द्वारा वंशसातत्य जो जीवस रुष्टी का हेतु है उसमें संतोष नव मानकर अधिक सुखी बनने का उसका अहरनिश प्रयास चलता रहता है इनी प्रयत्नों में से उसकी सुख खोजने की प्रवरुत्ती का उदय होता है काईक, मानसिक, बवद्धिक, विभिन सुखों की श्रेनियों का वह अनुभव करता है व्यक्तिगत तथा समस्टिगत सुख के विवेक का भी उसके मन में उदय होता है यह सभी मानते हैं कि समश्टी सुख के लिए स्वयम परिश्रम तथा विपदाय झेल कर व्यक्तिगत सुख का गोम करने में भी वह सुख का अनुभव करता है जिन में इस प्रकार की बुद्धी का उदय होता है उन्हें बुद्धि मानों में भी स्रेश्ठत्व प्राप्त होता है सुख केवल शरीरो पभोग या मन के रंजन में नहीं अपितु सारासार विवेक से समश्टी सुख के लिए निश्चित किये गए करतव्य पूर्ती में है अर्थात यह मानना पड़ता है कि विवेक संपन्न मनुष्य का जीवन स्रेश्ठ तथा आदरणिय है कहा गया है कि विवेक का अपनी क्रियाओं पर अंकुष रहे अर्थात हम योग्यमार्ग से कार्य करे और अयोग्यमार्ग से अपने आपको परावृत्त करे क्या ग्रहन करे तथा क्या छोडे कर्म क्या है और अकर्म या विपरीत कर्म क्या है इसका निर्णय करना ही विवेक के अंतरगत आता है परंतु विवेक के निकश क्या हो यह कहा जाता है कि नित्य तथा अनित्य सार तथा असार सत्य तथा असत्य में भेद समझ कर नित्य सार तथा सत्य को ग्रहन करना तथा अनित्य असत्य असार का त्याग करना यही विवेख है उससे ही स्रेष्ठ सुख को प्राप्त हो कर सकते हैं अतयव अपने जीवन में नित्य सारवुत सत्य तथा तत्निमित्य सत्कर्म क्या है इसका विचार करना लावदाई होगा बाधाऊ से भयन हमें हम तूफानों में चलते हैं विपदाऊं के कंटकवन में हम अगनी शिखाबन जलते हैं भारत मता की जय वंदे मातरम